बच्ची का शम मिलने से हड़ कम्प मच गया, मौके पर पहुंची पुलिस ने जांश परताल की, तो पाया गया कि बच्ची के पिता के दोस्त नहीं बच्ची की हत्या की थी, पुलिस ने आरोपी को गिरफतार का जांश परताल शुरू कर दी गाजियबाद की कविनगर थाना इलाके में एक धाई वर्षी ये बच्ची का शम मिला, जनपत गाजियबाद की कविनगर थाना चेत्र के ओध्योगी की चौकी चेत्र में धाई साल की बच्ची का शम मिलने से हड़ कम मच गया, हत्या के बाज शरफ को फेके जाने की आशंका जताई है पोलिस ने बच्ची के श्रफ को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया मृतक बच्ची के पिता के ही दोस्त ने वारदात को अंजाम दिया था दस वर्ष ते बच्ची के पिता की आरूपी से दोस्ती थी आरूपित को चाचा कहती थी मृतक बच्ची पोलिस ने को हिरासत में लेकर जांच परताल शुरू कर दी है सुधाकर चोहान गाजी अबाद समाचार 24 किस तरिक से किसी सूचना मिली या कोई कैसे तो फिर आपको सुवे कैसे पता चला के वहाइन रखी अच्छा को ने वह वेक्ति इसने सब्सक्राइब कहां रहता है क्या है क्या है दोड़त पुड़ा में रूम प्राया पराता है मैं सर्मा कर आपस काम करता है उसका बाप भी कम गड़ाज आप लड़की से क्या देखकत थे उसे क्या दुशमन निथी घारूपिए है subятся बड़ारु कि लड़की नजी को लड़की को ग्रूम पv शुटाया हो लड़की नगी को ले करृजकी को लड़की को ले गए गया ह पुलिस ने का रूपी गरफतार कर लिया है। जी उसे गरफतार हो चुके है। एक फूठना प्राफ जी है जिसमें एक भाई वड्स की बालिका है जिसका सव पुलिस में बरामत किया है। और इस संबंद में उसके परिजनों ने अवगत कराया है कि उनी के घर में जो दस वड्सों से उनके मिलने दुनने वाला एक वेक्ती था जो की एक तरह से मुझ बोला चाचा था और जिसको भाई की तरह मानते थे। उसके द्वारा जो है कल खिलाने के बहाने बच्ची को रात में अपने साथ ले गया था और उसके बाद से बच्ची लापता था जो यह व्यक्ती है इसको तुरंद पुलिस ने हिरासत में ले लिया गया है इससे पूस्ता चल रही है वहीं सब को पोस्टमाटम के लिए भे झाल झाल झाल